Okay, good evening friends, स्वागत है आप सभी का Digital Tyari के यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से। मैं हूं आपका फ्रेंड, फिलोसोफर और गाइड प्रतीक पुरोहित और आपके सामने लेकर आया हूं डेली लाइव current affairs की क्लास। तो आज है मंडे और हर मंडे को हमारा current affairs का रिवीजन का जो है वो सेक्शन होगा, जो पिछले हफ्ते मंडे से लगा के संडे तक हम लोगों ने पढ़ा है वो सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम लोग यहाँ पे रिवीजन क्लास में हर मंडे को कवर करेंगे। तो जो भी लोग हमारे साथ जुड़ रहे हैं, जुड़ चुके हैं, आगे जाके जुड़ेंगे, सभी को गुड इवनिंग और आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है Digital Tyari चैनल पर। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के शुरू करते हैं हमारी रिवीजन क्लास, जिसमें हम पिछले हफ्ते के यानी कि 5 सितंबर से 11 सितंबर तक के सारे important MCQs, multiple choice questions को सॉल्व करेंगे और डिस्कस करेंगे। तो चलते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो पहला क्वेश्चन है, which of the following personalities is not in the list of winners of the sixty fourth Ramon Magsaysay award 2022? Very good evening Poonam को। चौसठवें रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2022 के विजेताओं की सूची में निम्नलिखित में से कौन सा व्यक्ति या व्यक्तित्व शामिल नहीं है? ऑप्शंस स्क्रीन पर हैं, जरूर सही ऑप्शन को सेलेक्ट करें सभी लोग। रोमन मैग्सेसे 2022, सही आंसर है इसका ऑप्शन फिफ्थ, विनोबा भावे। जो विनोबा भावे जी हैं इनको रोमन मैग्सेसे 2022 में नहीं मिला है, इनको रोमन मैग्सेसे 1958 में ही मिल गया है, 1958 में। और बाकी के जो चारों हैं, चाहे गैरी बेंचे गिब हो, चाहे बर्नाडेट मैड्रिड, सोथेरा चिम और तदासी हत्तोरी, इन चारों को इसी साल रोमन मैग्सेसे पुरस्कार दिया गया है। वेरी गुड इवनिंग अनुराग का। देखें रोमन मैग्सेसे के बारे में हमने पहले भी देखा था। रोमन मैग्सेसे बेसिकली ये अवार्ड हर साल कब दिया जाता है? 31 अगस्त को, 31 अगस्त को दिया जाता है, राइट। कौन देता है? तो ये रोमन मैग्सेसे फाउंडेशन है, संस्था है, वो देती है। और रोमन मैग्सेसे बेसिकली थे कौन? तो इंडोनेशिया देश के तीसरे राष्ट्रपति का नाम है, राइट। आ, मैंने इंडोनेशिया बोल दिया है, फिलीपींस के तीसरे राष्ट्रपति का नाम है रोमन मैग्सेसे और इन्हीं की तरफ से जो है ये शुरू किया गया था उन्नीस सौ सत्तावन में, 1957 में। अब ये हर साल 31 अगस्त को दिया जाता है। इन चारों लोगों को इस साल दिया गया है।
Next, which company developed the QHPV vaccine along with the Department of Biotechnology? जैव प्रौद्योगिकी विभाग के साथ किस कंपनी ने QHPV vaccine विकसित किया है या QHPV टीका विकसित किया है? Siro Clinpharm, Bharat Biotech, Serum Institute या फिर बायोकॉन लिमिटेड। QHPV पे क्वेश्चन इस बार आपके एग्जाम्स में पूछा जाएगा, चाहे आप SSC एग्जाम्स की तैयारी करें या दूसरा रेलवे वगैरह डिफेंस कोई भी एग्जाम दें। तो QHPV Bharat biotech और किसने शुरू किया है? वेरी गुड इवनिंग शिप्रा को शुरू किया है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने। SII Serum Institute of India, बिल्कुल सही आंसर है मुकेश मांडिया का। देखें QHPV है क्या? QHPV basically टीका है, इसका फुल फॉर्म है, Q का मतलब है क्वाड्रेंट और HPV का मतलब है human papilloma virus, human papilloma virus ये टीके का नाम है। और ये कौन सी बीमारी के अगेंस्ट है टीका, तो वो आपको पता होना चाहिए, बीमारी है सर्वाइकल कैंसर। सर्वाइकल कैंसर जो बीमारी है उससे बचाने का टीका है, एक प्रकार का कैंसर है सर्वाइकल कैंसर, उससे बचाता है। ध्यान रहे जो QHPV vaccine है, इस वैक्सीन का जो नाम है वो है सर्वावैक। वैक्सीन का नाम सर्वावैक है, इंडिया ने खुद ने बनाया है। भारत में महिलाओं को होने वाला यानी कि औरतों को होने वाला दूसरा सबसे फ्रीक्वेंट कैंसर है, राइट। कौन सा? Cervical cancer. पहले नंबर पे ब्रेस्ट कैंसर और दूसरे नंबर पे सर्वाइकल कैंसर है। अब इंडिया ने इसका टीका बना लिया। मोनिका ने बिल्कुल सही इंफॉर्मेशन लिखी है। जो लोग नए जुड़े हैं मैं एक बार वापस बता दूं, जो पिछले हफ्ते हमने पढ़ा है संडे, मंडे से लगा के कल संडे तक, आज उसकी रिवीजन क्लास है। सारी क्लासेस के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम आज फटाफट रिवाइज कर रहे हैं। Next, A R Rahman was honoured by naming a street after him in Markham. A R Rahman को मार्खम कौन से देश में उनके नाम पर एक सड़क का नाम देकर सम्मानित किया गया? कहां पे ए आर रहमान के नाम पर एक सड़क का नामकरण किया गया है? फ्रांस, लंदन, कनाडा या फिर स्पेन? तो मार्खम जगह जो है वो कहां पे है? वो कनाडा में है। और यहीं पे ए आर रहमान जो इंडिया के फेमस जाने माने म्यूजिशियन हैं, जिनको ऑस्कर प्राइज भी मिल रखा है, स्लम डॉग मिलियनेयर आपने जरूर देखा होगा मूवी, और उसमें गाना है जय हो, जिसके लिए तो कनाडा में इनके सम्मान में मार्खम जगह है कनाडा में, वहां पे क्या कर दिया गया है, एक स्ट्रीट, एक जो कॉलोनी है, जो मोहल्ला है, उसकी नाम, उसका नाम जो है वो ए आर रहमान के नाम पर कर दिया गया है। RRB PO के लिए RRB PO का current affairs यहाँ पे पूरा तैयार हो जाएगा। आप daily current affairs को जरूर अटेंड करें। आप कोई भी बैंक के एग्जाम की तैयारी करें, as it is current affairs यहीं से आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो next, in which country Hindu temple Shri Swaminarayan Mandir is located? किस देश में एक हिंदू मंदिर श्री स्वामीनारायण मंदिर स्थित है? वेरी गुड इवनिंग अबुल कासिम को।
बता भी स्वामीनारायण मंदिर कहां पे है? मलेशिया, इंडोनेशिया, यूके या फिर यूएई। कल की क्लास में ही क्वेश्चन डिस्कस किया गया है। स्वामीनारायण मंदिर एक हिंदू टेम्पल कहां पे बनाया गया है? यूएई, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, संयुक्त अरब अमीरात में। ध्यान रखें, श्री स्वामीनारायण टेम्पल, श्री स्वामी नारायण जो मंदिर है, जो टेम्पल है, ये यूएई में है और ये पहला हिंदू टेम्पल है, पहला हिंदू मंदिर है कहां का? अरब प्रायद्वीप का। अरब जो है पेनिनसुला, उसका पहला हिंदू टेम्पल है श्री स्वामी नारायण टेम्पल। यहां पे मैंने एक वर्ड बोला है पेनिनसुला, जिसको हिंदी में कहते हैं प्रायद्वीप। और पेनिनसुला का अर्थ क्या होता है? ऐसी जमीन, लैंड जिसके तीन और, जमीन जिसके तीन और क्या हो? पानी हो। Land surrounded by water from three sides, तो उसको प्रायद्वीप या पेनिनसुला कहा जाता है। और चारों तरफ अगर पानी होगा तो उसे क्या कहेंगे? चारों तरफ पानी होगा तो आइलैंड कहेंगे, द्वीप कहेंगे। Next, who has been nominated as the prime minister of Serbia for the second consecutive time? लगातार दूसरी बार सर्बिया के पीएम के रूप में किसे नामित किया गया है? सर्बिया के लगातार दूसरी बार पीएम कौन बने हैं? सही आंसर आने लगे, अनुराग ने दिया है, पूनम ने दिया, बिल्कुल सही है। अन्ना ब्रैनबिक, ये जो है लगातार दूसरी बार सर्बिया के पीएम बन चुके हैं। ठीक है सर, लास्ट थ्री फोर मंथ्स की संडे को मैराथन लीजिए ना, जरूर ले लूंगा अगर आपने सजेशन दिया है तो। इसी हफ्ते कोई एक दिन या संडे को मैं पिछले तीन से चार महीने का करंट, current affairs के मैराथन तीन चार घंटे की क्लास का जो है आप लोगों के लिए तैयार करता हूं कंटेंट। तो एना ब्रेनाबिक कहाँ की है? सर्बिया। सर्बिया की बात की जाए तो आप वैसे पिछले वीक की ही क्लास उसमें देख सकते हैं, बट सर्बिया की कैपिटल आपको पता होना चाहिए बेलग्रेड है, बेलग्रेड, और ये डेन्यूब नदी पर स्थित है, डेन्यूब रिवर। नेक्स्ट, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, when was internet day, internet नहीं लिखा है, internet day 2022 observed across the globe. World wide web के आविष्कार को मनाने के लिए दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय इंटरनेट दिवस 2022 कब मनाया गया? बताया भाई, 26 अगस्त, 24 अगस्त, 29 अगस्त या फिर 23 अगस्त। इंटरनेट डे मनाया गया है 23 अगस्त 2022। और ये क्यों मनाया गया है? क्योंकि इसी साल डब्ल्यू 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 जो आप लगाते हो हर वेबसाइट से पहले, वर्ल्ड वाइड वेब, जो एक प्रकार का क्या है, हाइपर टेक्स्ट है, एच टी टी पी, जो लोग कंप्यूटर साइंस पढ़ चुके हैं या उनका रिलेशन है उनको पता होगा, H T T P hyper text transfer protocol. तो हर वेबसाइट से पहले जो वर्ल्ड वाइड वेब लिखा जाता है, ये दुनिया को 23 अगस्त 1991 में समर्पित किया गया था, पब्लिक के लिए ओपन किया गया था, राइट। तो इसीलिए 23 अगस्त को मनाते हैं। और किसने किया था समर्पित? तो उनका नाम है Tim Berners Lee. Tim Berners Lee UK के जो है ये वैज्ञानिक है, साइंटिस्ट है, जिन्होंने ये क्या किया है, तेईस अगस्त को समर्पित किया, इसीलिए मनाया जाता है। Next, in which city Blue Energy Motors recently launched India's first LNG fuelled green truck manufacturing plant? Blue Energy Motors ने हाल ही में किस शहर में भारत का पहला एलएनजी फ्यूल ग्रीन ट्रक निर्माण संयंत्र लॉन्च किया है? बताएं, कोवाडा आंध्र प्रदेश, पुणे महाराष्ट्र, मंडला एमपी या फिर पाटन गुजरात। हाँ, मोनिका ने बिल्कुल सही इंफॉर्मेशन लिखी है, टिम बर्नर्स ली एक अगस्त। First LNG fuelled green truck manufacturing plant Bharat का पुणे, पुणे में जगह है चाकन, वहां पे जो है क्या किया गया है, लॉन्च किया गया है। एलएनजी क्या होता है? LNG is your liquefied natural gas. कहीं पर भी नेचुरल गैस, अगर प्राकृतिक गैस की बात हो रही है तो नेचुरल गैस या प्राकृतिक गैस किसे कहा जाता है, ये ध्यान रखना है हमें, मीथेन को कहा जाता है। मीथेन का फॉर्मूला सी एच फोर है, ये इस प्रकार से मीथेन जो है ये इसका स्ट्रक्चरल फॉर्मूला बनता है, बीच में कार्बन है, चारों तरफ हाइड्रोजन है। तो ये क्लीन फ्यूल है, स्वच्छ ईंधन है। ध्यान रखें एलएनजी जो है पॉल्यूशन वगैरह बहुत कम करता है दूसरे फ्यूल की तुलना में, इसीलिए एलएनजी ट्रक बनाए जाएंगे पुणे महाराष्ट्र में। Next, India became the world's fifth biggest economy by overtaking. Bharat किसको पछाड़ कर दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन गया? बताएं भाई, यूके, जापान, फ्रांस या फिर जर्मनी। कौन से कंट्री को हमने पीछे कर दिया और हम फिफ्थ नंबर पे आ गए सिक्स्थ से इकोनॉमी, अर्थव्यवस्था के आकार की स्थिति में, इकोनॉमी के साइज की कंडीशन में। सही आंसर है यूके। यूके को पछाड़ कर भारत जो है वो अब फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी हो चुका है वर्ल्ड की, विश्व की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था हो चुका है भारत। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। फर्स्ट नंबर पे अभी भी कौन है दुनिया के सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था? यूएसए ही है, और पांचवें नंबर पे हम आ गए हैं इंडिया, और सिक्स नंबर पे यूके है। इन छह को क्या कहा जाता है? इनको सुपर सिक्स कहा जाता है। सुपर सिक्स दुनिया की छह सबसे बड़ी इकोनॉमीज है, छह सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है, जिनको हम लोग सुपर सिक्स कहते हैं। हाँ, इस क्वेश्चन पे आगे आएंगे मोनिका, इसीलिए अभी नहीं बता रहा हूं। ये बताएं, who has been appointed as the CEO of Starbucks with the effect from first October 2022? एक अक्टूबर 2022 से स्टारबक्स के सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? जॉर्ज कुरियन, लक्ष्मण नरसिंहम, अजय पाल सिंह बंगा या फिर दिनेश पालीवाल। स्टारबक्स के सीईओ कौन बनेंगे एक अक्टूबर से? और सही आंसर है ऑप्शन सेकंड, लक्ष्मण नरसिंहम। भारतीय मूल के हैं, इंडियन ओरिजिन के हैं, राइट। ये स्टारबक्स के एक अक्टूबर से स्टारबक्स को ज्वाइन करेंगे और अगले साल एक अप्रैल से उसके सीईओ बन जाएंगे, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, मुख्य कार्यकारिणी अधिकारी। देखें, अगर आपसे पूछ ले स्टारबक्स किस चीज की कंपनी है? तो आपको पता होना चाहिए स्टारबक्स जो है ये लीडिंग कॉफी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, ध्यान रखें। इसके बहुत सारे कैफेज वगैरह हैं, जैसे सीसीडी वगैरह आते हैं, सीसी सीसीडी वगैरह आते हैं, उसी तरीके से स्टारबक्स भी है। और कहां पे बेस्ड है? तो यूएसए की है, अमेरिका की कंपनी। और भारत के जो है लक्ष्मण नरसिंहम इसके क्या बनेंगे? सीईओ बन जाएंगे। Next, which became the first public sector bank to go live with the new tax information network TIN 2.0? एक अक्टूबर 2022 से कौन सा बैंक नए कर सूचना नेटवर्क टिन 2.0 के साथ लाइव होने वाला पहला सार्वजनिक क्षेत्र का बैंक बन गया है? बताएं, ये आगे टाइपिंग है, टाइपिंग एरर है, इसको जाने थे। तो भारत का बताएं भाई पहला बैंक जिस पब्लिक सेक्टर का, सार्वजनिक क्षेत्र का, जिसने टिन को साइन कर लिया है। सही आंसर क्या है? ऑप्शन फोर्थ है, bank of India. Bank of India सार्वजनिक क्षेत्र का यानी कि सरकारी बैंक, पब्लिक सेक्टर का पहला बैंक है जिसने TIN tax information network 2.0 को क्या कर लिया है? ज्वाइन कर लिया है। टीआईएन क्या है? टीआईएन 2.0, टिन यानी कि टैक्स इंफॉर्मेशन नेटवर्क 2.0, ये इनकम टैक्स डिपार्टमेंट जो है हमारा आईटी डिपार्टमेंट जो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस वित्त मंत्रालय के तहत काम करता है, इसके द्वारा ऑनलाइन पोर्टल है, राइट। ये हाँ बिल्कुल से बैंक ऑफ इंडिया एक ऑनलाइन पोर्टल है जहां पे आप आईटीआर इनकम टैक्स रिटर्न भर सकते हो और जो भी टैक्स से रिलेटेड इंफॉर्मेशन है एक ही जगह पे एकल खिड़की सिंगल विंडो पे आपको सारा कुछ मिल जाएगा। ये बैंक ऑफ इंडिया जो है ये पहला सरकारी बैंक है जिसने इसको ज्वाइन किया है, बट एक निजी बैंक है जो इसको पहले ही ज्वाइन कर चुका है, और वो बैंक अगर आपसे पूछ ले फर्स्ट प्राइवेट बैंक तो वो कौन सा है? वो है फेडरल बैंक। फेडरल बैंक जो है वो सबसे पहले ज्वाइन कर चुका है, बट ये सरकारी बैंक नहीं है, ये केरला में इसका मुख्यालय है, केरला बेस्ड है। सबसे पहले टिन को इसने ज्वाइन किया। टिन जो है ये कब से लाइव हुआ है? तो एक जुलाई से, इसी साल एक जुलाई से जो है ये लॉन्च हुआ है। तो bank of India. Next, which state received the International Travel Award 2023 for the best destination for culture by Asia Pacific Area Travel Writers Association? प्रशांत क्षेत्र यात्रा लेखक संघ द्वारा संस्कृति के लिए सर्वश्रेष्ठ गंतव्य के लिए अंतर्राष्ट्रीय यात्रा पुरस्कार 2023 किस राज्य को प्राप्त हुआ है? तो इंटरनेशनल ट्रैवल अवार्ड, अंतर्राष्ट्रीय यात्रा पुरस्कार संस्कृति के लिए फॉर कल्चर कौन से स्टेट को मिला इंडिया के? सही आंसर है ऑप्शन फर्स्ट वेस्ट बंगाल, पश्चिम बंगाल को दिया गया है क्या? International travel award 2023, right. Travel की बात हो रही है तो टूरिज्म आपको पता होना चाहिए, पर्यटन, टूरिज्म डे कब आता है? तो अगर आपसे पूछ ले भारत का राष्ट्रीय टूरिज्म डे नेशनल, तो वो आता है 25 जनवरी को। और अगर आपसे पूछ ले इंटरनेशनल टूरिज्म डे अंतरराष्ट्रीय, तो वो कब आता है? वो आने वाला है 27 सितंबर को, 27 सितंबर को आता है, राइट।
ध्यान रखें, संस्था जो यूनाइटेड नेशंस की है वो है संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन संगठन, वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन, जो यूएनओ के साथ काम करती है। और इसका अगर आपसे मुख्यालय पूछ ले तो वो मैड्रिड में है। मैड्रिड जगह कहां पे है? स्पेन में। तो पश्चिम बंगाल को कल्चर के लिए, संस्कृति के लिए, पश्चिम बंगाल अपने कल्चर के लिए जाना जाता है। आने वाला टाइम बंगाल में त्योहारों का टाइम है, ध्यान रखें। दुर्गा पूजा, नवरात्र, ये नौरते आने वाले हैं, उसके आगे दीपावली, दशहरा, वो सब पूरे इंडिया में वैसे तो फेस्टिवल का टाइम है, बट स्पेशल जो है उसका मेंशन रहता है दुर्गा पूजा वगैरह का। किस समय? इस समय दशहरा के टाइम। तो West Bengal. Next, who has been appointed as the fifty sixth PM of UK? United Kingdom के छप्पनवें प्रधानमंत्री के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? 56 पीएम ऑफ यूके। सही आंसर क्या होगा? इजी क्वेश्चन है, काफी न्यूज में रह रहा है यूके, क्योंकि महारानी की डेथ हो गई है, नए राजा बन गए। सही आंसर है एलिजाबेथ ट्रस। एलिजाबेथ ट्रस, इन्होंने किसको रिप्लेस किया है? तो इनकी जगह पहले थे बोरिस जॉनसन, इन्होंने रिजाइन कर दिया और अब इनकी जगह कौन आ गई है? एलिजाबेथ ट्रस आ गई है। एलिजाबेथ ट्रस छप्पनवीं प्रधानमंत्री बनी है, कंजर्वेटिव पार्टी की है। यूके में जो है दो प्रकार की पार्टी होती है, कंजर्वेटिव और लेबर। तो ये कौन सी पार्टी से संबंध रखती है? कंजर्वेटिव पार्टी से। Next, who received the prestigious award sports icon from Maldives? Maldives से प्रतिष्ठित पुरस्कार स्पोर्ट्स आइकन किसे मिला है? एम एस धोनी, विराट कोहली, सुरेश रैना या फिर रोहित शर्मा। मालदीव्स ने स्पोर्ट्स आइकन का अवार्ड कौन से क्रिकेटर को दिया है? ये सारे क्रिकेटर्स हैं। सही आंसर होगा option third, Suresh Raina. Important question है क्योंकि इन चारों प्लेयर्स में से वैसे तो चारों ही फेमस है, बट इन चारों में से जो सबसे कम फेमस है वो सुरेश रैना है। तो हो सकता है आप एग्जाम में दूसरे टिक करके आ जाए, एम एस धोनी, विराट कोहली, रोहित शर्मा। रोहित शर्मा, विराट कोहली तो अभी भी खेल रहे हैं। रोहित शर्मा भारतीय टीम के सभी फॉर्मेट के कप्तान हैं। एम एस धोनी रिटायर हो चुके हैं, भारत के वर्ल्ड कप विनिंग कैप्टन है। विराट कोहली को कौन नहीं जानता है, बट यह है किसको दिया गया है? सुरेश रैना को। किसने दिया है? मालदीव्स ने दिया है, याद रखना है। मालदीव्स हिंद महासागर का सबसे छोटा द्वीप है, इंडियन ओशन का स्मॉलेस्ट आइलैंड है। Next, which edition of Rashtriya Poshan Maah 2022 2022 was organised from first to thirtieth September 2022? बताइए, राष्ट्रीय पोषण माह 2022 का कौन सा संस्करण 1 से 30 सितंबर 2022 तक आयोजित किया गया था? छठा, चौथा, दूसरा या फिर पांचवा। राष्ट्रीय पोषण माह, जिसको इंग्लिश में नेशनल न्यूट्रिशन मंथ भी बोल सकते हैं, तो ये इसका पांचवा संस्करण था, फिफ्थ एडिशन। कब शुरू हुआ है राष्ट्रीय पोषण माह? 2018 से स्टार्ट हुआ है। कब मनाया जाता है? तो पूरा सितंबर का जो मंथ है, सितंबर का जो महीना है, वो राष्ट्रीय पोषण माह मनाया जाता है, राइट। और ध्यान रखें, 1 से 7 सितंबर ये क्या मनाया जाता है? ये है न्यूट्रिशन वीक, पोषण सप्ताह मनाया जाता है, न्यूट्रिशन वीक या फिर पोषण सप्ताह, राइट।
न्यूट्रिशन वीक, पोषण सप्ताह। नेक्स्ट, आर्टेमिस वन, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, is an uncrewed mission of which organisation? Artemis एक किस संगठन का मानव रहित मिशन है? ऑप्शंस आपके सामने, Canadian space agency, space X, European space agency या फिर नासा। ये नासा का फुल फॉर्म है national aeronautics and space administration. Artemis one किसका प्रोजेक्ट है? अनक्रूड मिशन नासा का है। ध्यान रखें, नासा जो है वो 2024 तक, 2024 तक चंद्रमा पर, मून पर क्या करना चाहता है? इंसान को भेजना चाहता है, पहली महिला को भी भेजना चाहता है और फर्स्ट वुमेन ऑफ कलर उनको भी भेजना चाहता है। तो उसी के लिए ये जो अनक्रूड मिशन है ये चेक करने के लिए भेजा गया है आर्टेमिस वन। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Next, what is the name of India's first intranasal Covid vaccine? Bharat के पहले इंट्रा नाक कोविड वैक्सीन का नाम क्या है? वो वैक्सीन जो नोजल ड्रॉप डाली जाएगी, टीका नहीं जो है सुई नहीं लगाई जाएगी, आपका ड्रॉप डाला जाएगा सीधा नोज में, नॉस्ट्रिल्स में, तो वो कौन सा है? इनकोवैक, सर्वावैक, कोवैक या फिर एनकोवैक? सही आंसर क्या है? इंडिया का पहला इंट्रानेसाल कोविड वैक्सीन तो वो है इनकोवैक। इंपॉर्टेंट है, किसने बनाया है ये वैक्सीन? बनाया है भारत बायोटेक ने, Bharat Biotech limited, Hyderabad based जो है तेलंगाना में है भारत बायोटेक। इन्होंने इंडिया का पहला इंट्रानेसाल कोविड वैक्सीन बना दिया है इनकोवैक। इसका सही आंसर है, बिल्कुल सही दिया है शिप्रा ने option first. Next important question है, which city recently got tree ambulance to provide all necessary facilities to preserve and protect the biodiversity? जैव विविधता को संरक्षित और बचाने के लिए सभी आवश्यक सुविधाएं प्रदान करने के लिए हाल ही में किस शहर को ट्री एम्बुलेंस मिला है? उज्जैन, इंदौर, भोपाल या फिर ग्वालियर? हाँ, भारत बायोटेक। बताएं भाई, ट्री एम्बुलेंस, ट्री एम्बुलेंस मिला है किसे? सही आंसर है ऑप्शन सेकंड, इंदौर को। अब इस क्वेश्चन से आगे बढ़ने से पहले आप सभी लोगों से क्वेश्चन है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, ग्रीन मैन ऑफ इंडिया किसे कहते हैं? ग्रीन मैन ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है? कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और क्यों कहा जाता है। भारत की पहली ट्री एम्बुलेंस इंदौर में, ट्री एम्बुलेंस का कॉन्सेप्ट विरूपाक्षन ऑप्शन डी पिछले क्वेश्चन का दिया वो सही है। ध्यान रखें, ग्रीन एम्बुलेंस का मतलब क्या है? ये मोबाइल गाड़ी होगी जहां पे सारे पेड़ पौधों को ठीक करने के जो भी इक्विपमेंट्स होते हैं, उपकरण होते हैं, मौजूद होंगे। यहाँ पे फर्टिलाइजर होगा, यहाँ पे और भी काफी सारी चीजें होंगी और रास्ते में जहां कहीं पे भी इंदौर में इनको कोई पेड़ ऐसी हालत में मिलेगा जो सही हालत में नहीं है, खराब हालत में है, तो उसको ये ठीक कर देंगे। ठीक है।
तो आपको ये बताना है ग्रीन मैन ऑफ इंडिया किसे कहते हैं? भारत का हरित व्यक्ति। Next, who won the UEFA women's player of the year 2021-22 title? UEFA महिला प्लेयर ऑफ द ईयर 2021-22 का खिताब किसने जीता? UEFA women player of the year 2021-22। सही आंसर क्या होगा? Women player of the year जीता है option first Alexia Putellas Segura. Spanish player है, कहां की प्लेयर है? स्पेनिश, और इनको UEFA women player of the year का अवार्ड मिला है। यूएफा का मतलब क्या होता है? Union of European football association. जो यूरोप के देश से जो फुटबॉल खेलते हैं वो उनकी संस्था है, वो यूरोपियन प्लेयर्स को देते हैं। तो स्पेन की एलेक्सिया प्यूटेलस सेगुरा को मिला है महिलाओं के लिए, और पुरुषों के लिए मिला है करीम बेंजेमा, करीम बेंजेमा। और ये कहाँ के हैं? ये फ्रांस के हैं। Karim Benzema is from France. ठीक है, जय Shri Ram, very good evening Rahul, स्वागत है, थोड़ा सा लेट हो गए हो। Next, where was sixty fifth Commonwealth parliamentary conference held in 2022? 2022 में पैंसठवां राष्ट्रमंडल संसदीय सम्मेलन कहां था? ओके, शिप्रा ने आंसर दिया है के अब्दुल घानी, और ये बिल्कुल सही आंसर है, green man of India के अब्दुल घानी को ही कहा जाता है। हाँ भाई, ये बताएं पैंसठवां राष्ट्रमंडल संसदीय सम्मेलन सीपीसी कहां पे होता है? फ्रांस, ब्राजील, जर्मनी या फिर कनाडा, कहां पे हुआ है? तो सही आंसर है बिल्कुल सही मोनिका का कनाडा का। तो जो राष्ट्रमंडल देश है, जो कॉमनवेल्थ कंट्रीज है, उनके पार्लियामेंट का कॉन्फ्रेंस कनाडा में हुआ है पैंसठवां। Next, Nuakhai is celebrated in, Nuakhai कहां मनाया जाता है? फेस्टिवल है, त्योहार है, उड़ीसा, उत्तराखंड, एमपी या फिर कर्नाटका। तो नुआखाई मनाया जाता है उड़ीसा में। उड़ीसा का बहुत ही फेमस त्योहार है, दो वर्ड से मिलकर बना है, नुआ और खाई। नुआ का मतलब होता है न्यू, खाई का मतलब होता है फूड, और बेसिकली यहाँ पे फूड का मतलब है राइस, राइस यानी कि धान या फिर चावल। उड़ीसा में चावल जो स्टेपल डाइट है, ऑलमोस्ट डेली लोग खाते हैं, ध्यान रखें। तो वहां पे नुआखाई मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? तो गणेश चतुर्थी के अगले दिन, इसकी तिथि फिक्स है। जो भी गणेश चतुर्थी जिस तिथि को आएगा, चतुर्थ को आता है, ऑब्वियस सी बात है, भाद्रपद महीने की चतुर्थी को जब गणेश चतुर्थी आता है उसके नेक्स्ट डे उड़ीसा में क्या मनाया जाता है? नुआखाई, न्यू फूड या फिर नुआखाई। और फूड का मतलब यहाँ पे चावल से है या फिर धान से है। Next, what is the name of multi barrel rocket launcher that was test fired at Pokhran, Rajasthan? Rajasthan के पोखरण में परीक्षण किए गए मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर का नाम क्या है? चिनूक, पिनाका, तेजस या फिर ब्रह्मोस?
Multi barrel rocket launcher, और उसका नाम है Pinaka. Option second is the correct answer. मैंने दो दिन पहले की क्लास में इसको डिस्कस किया था। पिनाका वर्ड कहां से आया है? तो शिवजी के जो धनुष है, जो बो है शिवजी भगवान का, उसका नाम पिनाका है, तो वहीं से नाम दिया है। पिनाका किसने बनाया है? डीआरडीओ ने बनाया है। और पिनाका क्या किसके लिए फेमस है? तो ये क्या करते हैं, पिनाका जो ये चौवालीस सेकंड में, 44 सेकंड्स में 12 रॉकेट लॉन्च करता है। 12 रॉकेट जो है वो लॉन्च कर सकता है पिनाका, इसके लिए फेमस है, राइट। तो Pinaka is the right answer. Next, in which state और union territory Anangtal lake is located? Anangtal झील किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? इंपॉर्टेंट है, न्यूज में रही है अनंगताल लेक। गुजरात, उड़ीसा, राजस्थान या फिर दिल्ली। अनंगताल झील कहां पे है? तो अनंगताल लेक है दिल्ली में। दिल्ली के महरौली में स्थित है, जहां पे आपका कुतुब मीनार भी है, उसी एरिया में है अनंगताल लेक। और इसको जो है monument of national importance declare किया है, यानी कि राष्ट्रीय महत्व की इमारत घोषित किया गया है किसे? अनंगताल लेक को, इसीलिए न्यूज में रहा है। इसका हिस्ट्री किसने बनवाया, कब बनवाया, उस वो जानने के लिए पिछले हमारे जो वीडियोस हैं इस वीक के उसको जरूर देखें, आपको पूरा एडिशनल इंफॉर्मेशन पता लग जाएगा। Next, which state recently set up India's first bio village and received international recognition for designing? किस राज्य ने हाल ही में भारत का पहला जैव ग्राम स्थापित किया और डिजाइनिंग के लिए अंतरराष्ट्रीय मान्यता प्राप्त की? तो कौन से स्टेट में पहला बायो विलेज भारत का बनाया गया है? सही आंसर क्या है? फर्स्ट बायो विलेज त्रिपुरा में बनाया गया है। Option fourth Tripura is the correct answer. गांव का नाम क्या है? तो गांव का नाम है दसपारा। गांव का अगर नाम पूछ ले तो गांव का नाम है दसपारा। और ये इंडिया का पहला क्या बना है? Bio village. बायो विलेज का मतलब क्या है? यहाँ के जो लोग हैं, जो समुदाय, जो कम्युनिटीज है, वो पर्यावरण के साथ सामंजस्य बना के रहेंगी, एनवायरनमेंट के साथ कोऑर्डिनेशन बना के लोग रहेंगे। सौर ऊर्जा पे या नवीकरणीय ऊर्जा पे, सोलर एनर्जी या फिर रेन्यूएबल एनर्जी पे फोकस होगा। रेन वाटर हार्वेस्टिंग होगा, वर्षा जल का संरक्षण होगा, और जो कुछ भी यहाँ पे होगा वो सारा का सारा वो चीजें होंगी जो पर्यावरण को फायदा पहुंचाती है, नुकसान नहीं पहुंचाती। तो सही आंसर दांतपारा नहीं, दासपारा है, Tripura. Next, in PM Shri Yojana what does R stands for? PM Shri Yojana में आर का अर्थ क्या है? अब यहां पे देखेंगे श्री हिंदी में ऐसे है श्री, तो श्री योजना जो है पीएम श्री योजना, उसमें आर का अर्थ क्या है? रेस्टोरेशन, रिस्ट्रक्चर, राइजिंग या फिर रीडेवलपमेंट। तो सही आंसर क्या है? Correct answer would be option third, rising. क्या स्कीम है? पीएम का मतलब है प्रधानमंत्री और स्कूल्स for rising India, schools for rising India नई स्कीम लॉन्च हुई है। पीएम श्री का ये फुल फॉर्म है। इसमें साढ़े चौदह हजार स्कूल्स को क्या किया जाएगा, मॉडर्नाइज किया जाएगा, आधुनिकीकरण किया जाएगा। और जो नई शिक्षा नीति आई है, न्यू एजुकेशन पॉलिसी, कब आई है? 2020 में। और इसके लिए ये स्कूल्स जो है वो लेबोरेटरीज का काम करेंगी और इससे क्या करेंगी, ये आगे इस पॉलिसी को लेके जाएंगी। तो पीएम श्री योजना इंपॉर्टेंट है। Next, which has been recently declared as India's best aspirational district by the NITI Aayog. NITI Aayog द्वारा हाल ही में किस जिले को भारत का सर्वश्रेष्ठ आकांक्षी जिला घोषित किया गया है? एस्पायरेशनल डिस्ट्रिक्ट को हिंदी में कहा जाता है आकांक्षी जिला। तो इंडिया का बेस्ट एस्पायरेशनल डिस्ट्रिक्ट कौन सा है? जयपुर, हरिद्वार, इंदौर या फिर खजियार? तो करेक्ट आंसर है इसका हरिद्वार। उत्तराखंड में जो मौजूद है हरिद्वार, उत्तराखंड की कैपिटल हरिद्वार नहीं है, कैपिटल देहरादून है, ध्यान रखना है। ये इंडिया का बेस्ट एस्पायरेशनल डिस्ट्रिक्ट है। एस्पायरेशनल डिस्ट्रिक्ट एक प्रोग्राम है जो भारत सरकार ने लॉन्च किया था 2018 में। भारत के जो सोशियो इकोनॉमिक बैकवर्ड डिस्ट्रिक्ट्स थे, यानी कि सामाजिक आर्थिक तौर पर जो पिछड़े हुए जिले थे, उन जिलों को वापस क्या है थोड़ा सा डेवलप करने के लिए स्कीम लॉन्च की गई थी। और उसमें सबसे आगे इस साल कौन रहा है? हरिद्वार रहा है, उत्तराखंड। राहुल ने ऑप्शन भी बिल्कुल सही दिया है। Next, India's first three D printed post office will be set up in. Bharat का पहला three D printed post office कहां पर स्थापित किया जाएगा या कहां पर बनाया जाएगा? चेन्नई, मुंबई, बेंगलोर या फिर Shimla. First three D printed post office कहां पे बन रहा है? तो ये बन रहा है कर्नाटका की कैपिटल बेंगलोर में। क्या है, कैसा है, वो जब मैंने पिछले वीक की क्लास ली थी तो उसमें विथ इमेज बताया है three D printed post office कैसा दिखेगा, तो उस क्लास को जरूर रेफर करें अगर आप और अच्छे से इसे याद रखना चाहते हैं तो। और उसमें यह भी बताया था इंडिया का पहला three D house, three D printed house ये कहां पे बनाया गया है? तो भारत का पहला थ्री डी प्रिंटेड हाउस बनाया गया है चेन्नई में। ठीक है, तो three D printed post office पूछ ले तो बेंगलोर है, हाउस पूछ ले तो चेन्नई। नेक्स्ट, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, which of the following cities became India's first entrance into the UNESCO global network of learning cities? हाँ, सिलिकॉन सिटी बिल्कुल सही लिखा है, बेंगलोर को कहते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा शहर UNESCO global network of learning cities में भारत का पहला या भारत के पहले प्रवेशकर्ता बन गए हैं? नीलांबुर, वारंगल, थ्रिसुर या फिर all of the above. UNESCO एक सूची निकालता है global network of learning cities, उसमें भारत की तरफ से ऑल बिल्कुल सही है, तीनों के तीनों हैं। नीलांबुर केरला का भी है, वारंगल तेलंगाना का है और थ्रिशूर केरला में। देखिए वारंगल जो जगह है ये हैदराबाद के बाद तेलंगाना का दूसरा सबसे बड़ा अर्बन सिटी है, शहर वाला क्षेत्र है। और इसको क्यों ऐड किया गया है? ये अपने उच्च शिक्षा के लिए, हायर एजुकेशन के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। ध्यान रखें, global network of learning cities जो हैं, इसमें यूनेस्को उन शहरों को जोड़ता है जो लाइफ लॉन्ग लर्निंग के लिए काम करें। जिंदगी भर आपको कुछ ना कुछ शहर में सीखने को मिले, ऐसे आप प्रोजेक्ट, परियोजना वगैरह चलाओ तो आप इसमें ऐड हो सकते हो। भारत की तरफ से अब तक कोई नहीं था, पहली बार एक साथ तीन शहर शामिल हो गए। जो नीलांबुर केरला का है, ये अपने मेडिकल फैसिलिटीज के लिए जाना जाता है, हॉस्पिटल्स वगैरह यहाँ पे बहुत अच्छे हैं। और उसके अलावा ये अपने इको टूरिज्म के लिए भी जाना जाता है। इको टूरिज्म का मतलब क्या होता है? नेशनल पार्क, फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज, राष्ट्रीय उद्यान, जंगल और जो वन्यजीव अभ्यारण्य, यहाँ पे आपको अगर घूमने जाना हो पर्यावरण के साथ सामंजस्य के लिए, सामंजस्य बनाते हुए, तो ये नीलांबुर उसके लिए फेमस है। और त्रिशूर ये केरला की सांस्कृतिक राजधानी कहलाती है, कल्चरल कैपिटल ऑफ केरला वो त्रिशूर है। और ये किसके लिए जाना जाता है? तो ये जेम्स एंड ज्वेलरीज, ये सोने और आभूषण जो है उनके लिए जाना जाता है। कौन सा? त्रिशूर, राइट। तो इन तीनों को शामिल किया गया है, all of the above. Next, which organisation gives King Sejong literacy prize? ये इस बार क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम्स में। किंग सेजोंग साक्षरता पुरस्कार कौन सा संगठन देता है? यूनिसेफ, यूनेस्को, ऑक्सफोर्ड या फिर यूएनओ? किंग सेजोंग साक्षरता पुरस्कार दिया जाता है यूनेस्को द्वारा। Option second, UNESCO will be the correct answer. कब दिया जाता है? हर साल आठ सितंबर को दिया जाता है। क्यों? क्योंकि ये होता है वर्ल्ड लिटरेसी डे, विश्व साक्षरता दिवस। ये जो पुरस्कार है इसकी फंडिंग कौन करता है, पैसा कौन देता है? तो दक्षिण कोरिया देता है, साउथ कोरिया, ये ध्यान रखना है। और किंग सेजोंग साउथ कोरिया के ही राजा थे, कोरियन रिपब्लिक के। हेलो, स्वागत है अनुराग का। तो ध्यान रखें, किंग सेजोंग ने कोरिया में नया अल्फाबेट हंगुल शुरू किया था। कोरियन जो आप लिखते हो लैंग्वेज, या कभी आपने अगर पढ़ी होगी, समझ में नहीं आई होगी, तो जो लैंग्वेज उसे हंगुल कहा जाता है, वो इन्होंने स्टार्ट किया था। तो इनकी याद में पुरस्कार दिया जाता है। और ये हमने क्वेश्चन यहाँ पे क्यों सेलेक्ट किया है? बिकॉज भारत की संस्था है KISS, K I double S, Kalinga Institute of Social Science Orissa में है, इसको ये पुरस्कार दिया गया है इस साल, इसीलिए इस पे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। Next, in September 2022 who was chosen for Erasmus Mundus Serena scholarship? यह भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। सितंबर 2022 में इरास्मस मुंडस सेरेना स्कॉलरशिप के लिए किसे चुना गया? इशिका नरूला, चल्ला मल्ला इक्षिता, स्मिता पटेल या फिर ऑल ऑफ द अबव। सही आंसर क्या होना चाहिए इसका?
एरेस्मस मंडस सेरेना स्कॉलरशिप ये दिया गया है, बिल्कुल सही है राहुल का। चेलामल्ला इक्सिता ये तेलंगाना की हैं। और ये जो स्कॉलरशिप है एरेस्मस मंडस, ये कौन देता है? तो ये यूरोपीय संघ देता है, ईयू। किसके लिए देता है? उच्च शिक्षा के लिए देता है, हायर एजुकेशन के लिए दी जाती है। और ये जो सेरेना है, सेरेना का मतलब क्या है? S A R E N, ये सेरेना वो फील्ड है जिसमें इनको स्कॉलरशिप दी गई है। और सेरेना का अर्थ है यहाँ पे safe and reliable nuclear application, nuclear application. तो इसी में जो है ये चलामल्ला इक्सिता जो है आगे जाके अपना मास्टर्स करेंगी। ये अभी एमिटी यूनिवर्सिटी जो है उसकी स्टूडेंट है। काफी आपने टीवी पे एड वगैरह देखा होगा एमिटी यूनिवर्सिटी का, उसकी ये स्टूडेंट है इंजीनियरिंग की, राइट। तो ये सेरेना के फील्ड में करेंगे, safe and reliable nuclear application, Erasmus Mundus scholarship इनको मिल गई है। One of the most prestigious scholarships of the world है। Next, China recently launched a new remote sensing satellite named Yaogan 3302 into space by using which rocket? चीन ने हाल ही में किस रॉकेट का उपयोग करके याओगन 3302 नामक एक नया रिमोट सेंसिंग उपग्रह अंतरिक्ष में लॉन्च किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सबका नाम लॉन्ग मार्च है, आगे का अल्फाबेट है four C, three B, two D या फिर फोर बी। तो किसका जो है हेल्प करके लॉन्च किया है चाइना ने? तो लॉन्ग मार्च फोर सी। सैटेलाइट का नाम याद रखना है याओगान 3302 और रॉकेट का नाम है long march four C. Next very very important question है, identify the mascot of the 36 national games that was recently launched. हाल ही में शुरू किए गए 36वें राष्ट्रीय खेलों के शुभांकर की पहचान करें। जागृति, सावज, शक्ति या फिर थम्बी। नेशनल गेम्स का मैस्कट यानी कि शुभांकर कौन है? 36वें सही आंसर है सावज। सावज किसे कहा जाता है? शेर के बच्चे को, लायंस कब को हम लोग क्या कहते हैं? सावज कहते हैं। इसको लॉन्च किया गया है। हमने पिछले वीक की क्लास में विद इमेज इस न्यूज को भी पढ़ा था, उसके ऊपर क्वेश्चन को भी जो है सॉल्व किया था। और किसने लॉन्च किया है? भारत के होम मिनिस्टर अमित शाह जी ने लॉन्च किया है। और हो कहां पे रहे हैं 36 नेशनल गेम्स? तो गुजरात में हो रहे हैं, ये भी ध्यान रखना है। गुजरात के 6 शहरों में हो रहे हैं, 6 सिटीज में। और ये पूरा डिटेल पिछले वीक के वीडियो में आपको मिल जाएगा, तो इंपॉर्टेंट है ये question. Next, in September the government of India set to rename the historic Rajpath and Central Vista lawns in New Delhi as. सितंबर 2022 में भारत सरकार नई दिल्ली में ऐतिहासिक राजपथ और सेंट्रल विस्टा लॉन का नाम बदलने के लिए तैयार है। क्या नया नाम रखा जाएगा ये बताना है। शांतिपथ, अमरपथ, रायसेनापथ या फिर कर्तव्य पथ।
इजी क्वेश्चन है, काफी न्यूज में रह रहा है, पिछले तीन चार दिन हो गए, पूरा हफ्ता न्यूज में था। और इसका सही आंसर क्या है? राजपथ का नाम बदल के क्या किया जा रहा है? कर्तव्य पथ। अब हो चुका है, ये नौ तारीख को हुआ है कर्तव्य पथ। राजपथ क्या जगह थी? तो राजपथ बेसिकली राष्ट्रपति भवन और इंडिया गेट वाली जो रोड है तीन किलोमीटर की, उसका नाम था राजपथ। इसकी हिस्ट्री हमने पिछले वीक के हमारे current affairs के सेक्शन में कर रखा है, तो आप उसे जरूर देखें, काफी कुछ बताया है। नेताजी सुभाष चंद्र बोस की मूर्ति भी इनॉग्रेट हुई है अट्ठाईस फीट की, उसके वास्तुकार कौन है, और सेंट्रल जो विस्टा लॉन प्रोजेक्ट है उसके वास्तुकार कौन है, क्यों बनाया जा रहा है, सारा कुछ डिटेल हमने उस क्लास में बता रखा है लास्ट वीक की। तो आंसर क्या है? कर्तव्य पथ। अच्छा, जो प्राइम मिनिस्टर का घर होता है, पीएम का रेजिडेंस, इसका नाम भी बदल दिया गया है आज से दो तीन साल पहले। पहले पीएम का जो घर का एड्रेस था that was seven R C R. R C R का मतलब है रेस कोर्स रोड। ये पहले पीएम के रेजिडेंस का एड्रेस था भारत के। अब नाम क्या कर दिया गया है? तो लोक कल्याण मार्ग कर दिया गया है। अब पीएम के रेजिडेंस का नाम है लोक कल्याण मार्ग। ठीक है, अगर आप कभी दिल्ली गए हो, ध्यान रखें, अगर आप कभी दिल्ली गए हो तो आपने मेट्रो में जरूर ट्रेवल किया होगा, और मेट्रो में एक स्टॉप आता था येलो लाइन पे, रेस कोर्स रोड। अब जो है वो किस नाम से आएगा? लोक कल्याण नाम से आएगा। ओके, विटामिन प्रोटीन, बड़े खतरनाक नाम लिखा है, distracting but I given two attempts by few marks, what should I do? Okay, prelims देखें, प्रीलिम्स के बारे में कहा जाता है प्रीलिम्स जो सिर्फ जो नॉन सीरियस कैंडिडेट्स हैं उनको जो है बाहर करने के लिए दिया जाता है। आपने सब लिख दिया है बट आपने ये नहीं बताया कौन से एग्जाम की बात हो रही है, तो आप एक बार एग्जाम का नाम लिखें, फिर हम आपके इस क्वेश्चन का या क्वेरी को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। नेक्स्ट देखें, When was the United Nations International Day of Charity 2022 observed across the globe? संयुक्त राष्ट्र का अंतर्राष्ट्रीय चैरिटी दिवस दो हज़ार बाईस दुनिया भर में कब मनाया गया? चैरिटी डे। तो अभी आता हूं आपके क्वेरी पे, तो सही आंसर है पांच सितंबर दो हज़ार बाईस को मनाया जाता है international day of charity. Charity का मतलब डोनेशन होता है, और पांच सितंबर को क्यों? क्योंकि ये मदर टेरेसा का, मदर टेरेसा जो है उनका इस दिन क्या हुआ था? देहांत हुआ था, डेथ हुई थी। तो मदर टेरेसा जो कि नोबेल पीस प्राइज विनर हैं, उन्हीं की याद में पांच सितंबर को क्या मनाया जाता है? इंटरनेशनल डे ऑफ चैरिटी। और हम लोग क्या मनाते हैं? हमारा शिक्षक दिवस मनाते हैं। तो देखें, विटामिन प्रोटीन जो भी आपका रियल नाम है, यूपीएससी सिविल सर्विसेज एग्जाम का प्रीलिम्स जो है वो कहा जाता है कि नॉन सीरियस कैंडिडेट्स को जो है एलिमिनेट करने के लिए कंडक्ट किया जाता है, बट एक्चुअल में ऐसा है नहीं। बहुत सारे जो कैंडिडेट्स हैं जो मेंस क्लियर करने के लिए तैयार हैं, जो टॉप कर लेते हैं अल्टीमेटली, वो भी काफी बार प्रीलिम्स में रुक जाते हैं। तो प्रीलिम्स का क्लियर करने का एक ही तरीका है, स्टैटिक जीके को कवर करके आप current affairs के पोर्शन पे फोकस करें और डेली एक टेस्ट एक पेपर जरूर सॉल्व करें यूपीएससी सिविल सर्विसेज का। ऑनलाइन अवेलेबल है तो ऑनलाइन कर लें, ऑफलाइन बुक लेके कर सकते हो तो ऑफलाइन करें, बट ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस क्वेश्चंस को सॉल्व करें और current affairs पे फोकस करें। प्रीलिम्स में स्पेशल फोकस होता है हिस्ट्री, इकोनॉमी, पॉलिटी, ज्योग्राफी और एनवायरनमेंट पे, तो इन पांच पोर्शंस को ज्यादा करें। आगे चलते हैं और कोई ज्यादा डिमोटिवेट होने की जरूरत नहीं है। प्रीलिम्स बहुत बेसिक है, काफी सारे यूपीएससी के टॉपर्स हैं जो प्रीलिम्स में एक दो बार रह चुके हैं और आगे जाके उन्होंने जब प्रीलिम्स क्लियर किया तो सीधा टॉप कर दिया। तो थोड़ा सा प्लानिंग से चलना होगा। प्रीलिम्स एग्जाम होने से तीन से चार महीने पहले सब छोड़ के सिर्फ प्रीलिम्स के ऊपर फोकस करना शुरू कर दें। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, विच ऑर्गेनाइजेशन और institute promotes the celebration of Shiksha Parv 2022 from fifth to ninth September? कौन सा संगठन या संस्थान 5 से 9 सितंबर 2022 तक शिक्षक पर्व के उत्सव को बढ़ावा देता है या बढ़ावा दे रहा है? बताएं भाई, एनसीईआरटी, एआईसीटीई, आईआईटी दिल्ली या फिर आईआईएससी बेंगलोर। शिक्षा पर्व कब मनाया जाता है या कब मनाया जा रहा है शिक्षक पर्व? 5 से 9 सितंबर। और कौन मना रहा है? ये एआईसीटीई मना रहा है। ध्यान रखें एआईसीटीई क्या है? All India Council, All India Council for Technical Education, for Technical Education. ये 5 से 9 सितंबर क्या मना रहा है? शिक्षक पर्व मना रहा है। ठीक है, ओके। मुजम्मिल पूछे मनोहर पांडे का ज्योग्राफी कब से आ रहा है? जैसे ही पॉलिटी खत्म हो जाएगा उसके बाद ध्यान रखें इंडियन ज्योग्राफी ही आएगा। पॉलिटी के रोज जो है जो है एक क्लास अपलोड हो रही है जिसमें नंबर ऑफ क्वेश्चंस कभी 30 क्वेश्चन कभी 35 क्वेश्चंस आ रहे हैं। जो पॉलिटी खत्म होते ही इंडियन ज्योग्राफी आ जाएगा। ठीक है, आगे चलते हैं। व्हाट इज बंसेरा या Bansera that has been in news recently? Very very important, mark करें इसे। क्या है बंसेरा जो हाल ही में चर्चा में रहा है? One of the most important question है जो पिछले वीक में जितने भी इवेंट्स हुए हैं उसमें से। LNG filling station, multipurpose bamboo theme park, model eco village या फिर a new species of snake. Hindi में अगर बताऊं तो एलएनजी फिलिंग स्टेशन एक बहुउद्देशीय बैम्बू आधारित पार्क, मॉडल इको गांव मेघालय में, और चौथा है न्यू स्पीसी ऑफ स्नेक, सांप की नई प्रजाति। तो क्या है ये? है multipurpose bamboo themed park in Delhi. Delhi में बहुउद्देशीय बैम्बू पर आधारित जो है क्या है ये? बैम्बू पर आधारित पार्क है। नाम क्या दिया है? बंसेरा। ये बेसिकली ये बांस से ही वर्ड आया है, ये बांसेरा ही है। बैम्बू को हिंदी में बांस कहते हैं। ध्यान रखें ये बैम्बू जो है आसाम से लाए गए हैं, जो यमुना रिवर फ्रंट है वहां पे इसको डेवलप किया जा रहा है। और बैम्बू की खास बात क्या है? बांस की वर्ल्ड्स फास्टेस्ट ग्रोइंग ग्रास है। बैम्बू घास है, ध्यान रखें, ट्री नहीं है। Bamboo is not a tree, bamboo is a grass. बांस जो है वो घास है और दुनिया में सबसे फास्ट स्पीड में ग्रो करने वाली घास है बैम्बू। तो उसी पर आधारित क्या बना जा रहा है दिल्ली में? बांसेरा नाम से थीम पार्क बनाया जा रहा है। Next, where will the fourteenth edition of international documentary, कोई बात नहीं पढ़ा था भूल गए इसीलिए रिवीजन क्लास है, international documentary and short film festival held. अंतर्राष्ट्रीय वृत्तचित्र और लघु फिल्म महोत्सव का चौदहवां संस्करण कहां आयोजित किया जाएगा? बताएं भाई। गोवा, केरला, जेके या फिर West Bengal. Very good evening Sumit को, काफी लेट आए हो बट कोई बात नहीं। तो ये international documentary short film festival होगा कहां पे? केरला में, केरला के तिरुवनंतपुरम में। कभी कभार जो है ये फिल्म फेस्टिवल पे क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। Next, what is the theme of international literacy day? अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस 2022 का विषय क्या है? बताएं भाई। Awareness through literacy, transforming literacy learning spaces, reducing gender gap by literacy या फिर literacy a real tool of twenty first century. International literacy day का थीम है ट्रांसफॉर्मिंग लिटरेसी लर्निंग स्पेसेस। और कब मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस? तो ये 8 सितंबर को हर साल मनाया जाता है, एट्थ सितंबर। आगे, what is India's rank in human development index 2021-22? Very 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 important. मानव विकास सूचकांक 2021-22 में भारत का स्थान क्या है? कल के ही हमने लाइव क्लास में पूरा ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स और इंडिया का रैंक, हमारे पड़ोसी देशों का रैंक, किस आधार पर रैंक दिया जाता है, भारत का स्कोर क्या है, सब कुछ डिस्कस किया था। तो जो लोग कल की क्लास में आए थे उनको जरूर आएगा क्वेश्चन, और जो लोग नहीं आए थे वो इस क्लास के बाद उस क्लास को जरूर रेफर करें। इसका सही आंसर है 132। एचडीआई में हमारी रैंक है 132 और ये इंडेक्स देता कौन है? ये इंडेक्स देता है UNDP, United Nation Development Programme. ठीक है, चलते हैं आगे। What is the name of world's first single piece 3D printed rocket rocket engine fully designed and manufactured in India? Bharat में पूरी तरह से डिजाइन और निर्मित दुनिया के पहले एक पीस या single piece 3D printed rocket engine का नाम क्या है? बताएं भाई। अग्निकुल, पिक्सेल, अग्निलेट या फिर अंबर। इंडिया में पहली बार रॉकेट इंजन डिजाइन किया गया, मैन्युफैक्चर किया गया, सिंगल पीस 3D printed है, यानी कि हजार से ज्यादा जो अलग अलग पार्ट्स हैं वो एक ही पार्ट में डाल दिए गए हैं 3D printed. सही आंसर है इसका अग्निलेट।
अग्निलेट इस रॉकेट इंजन का नाम है। कंपनी का नाम है अग्निकुल जिसने बनाया है। जो फर्स्ट ऑप्शन दे रखा है अग्निकुल, ये इस कंपनी का नाम है, राइट। और जो रॉकेट का नाम है, रॉकेट का नाम है अग्निबान। तो तीनों चीजें हैं, रॉकेट का नाम है अग्निबान, कंपनी का नाम है अग्निकुल, और जो इंजन इस रॉकेट को लेकर जाएगा उसका नाम है अग्निलेट, ठीक है। नहीं, पिक्सल नहीं है। Next, Admiral Sunil Lanba received the Pingat Jasa Gemilang medal from which country? इस जिसको कहा जाता है meritorious service medal. Admiral Sunil Lanba ने पंकट जसा जैमलिंग यानी कि मेधावी सेवा पदक कौन से देश से प्राप्त किया? ये एल ए एन बी है इनका नाम, एम बी नहीं है, सुनील लांबा। बताया अभी कहां से प्राप्त किया? फ्रांस, ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया या फिर सिंगापुर। तो ये पुरस्कार इनको दिया गया है सिंगापुर की तरफ से। सिंगापुर के जो है वहां पे प्राइम मिनिस्टर, उन्होंने दिया है एच याकूब ने। और क्यों? क्योंकि 2019 में जब ये हमारे नेवी के हेड थे तो इन्होंने सिटमैक्स युद्ध अभ्यास शुरू करवाया था। सिंगापुर, इंडिया और थाईलैंड, इन तीनों का क्या था? मिलिट्री एक्सरसाइज, तीन देशों का जो है युद्ध अभ्यास था और इसीलिए इनको ये पुरस्कार दिया गया। Next, who won the Creative Arts Emmy Awards 2022 in the outstanding narrator category? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आउटस्टैंडिंग नैरेटर श्रेणी में क्रिएटिव आर्ट्स एमी अवार्ड 2022 किसने जीता? नैरेटर का मतलब क्या होता है? वक्ता, जो बोलता है। तो ये किसने जीता है? Selena Gomez, Barack Obama, Oprah Winfrey या फिर रॉबर्ट डाउनी। कल की क्लास में ही डिस्कस किया है, याद होना चाहिए जो लोग आए थे, बराक ओबामा जी को दिया गया। और क्यों दिया गया है तो वो भी बताता है। नेटफ्लिक्स जो प्लेटफॉर्म है ओटीटी, उसका एक बहुत ही फेमस डॉक्यूमेंट्री सीरीज है आवर ग्रेट नेशनल पार्क्स, हमारे महान राष्ट्रीय उद्यान, उसके पीछे जो नैरेटर यानी कि जो चल रही है आपके सामने डॉक्यूमेंट्री, उसके पीछे जो आवाज दी, अपनी वॉइस दी है, वो बराक ओबामा जी ने दी है, इसीलिए इनको दिया गया है। फोर्टी फोर्थ प्रेसिडेंट थे यूनाइटेड स्टेट्स के 2009 से 17 तक। Next, India's first and world's highest geothermal energy project is being started at. Bharat की पहली और दुनिया की सबसे ऊंची भूतापीय ऊर्जा परियोजना कहां शुरू की गई? पुगा वैली यानी कि पुगा घाटी, मनाली, लाचुंग या फिर कांगड़ा घाटी या कांगड़ा वैली। दो चीजें हैं, दुनिया की सबसे ऊंची है और हमारी पहली है क्या? जियोथर्मल एनर्जी प्रोजेक्ट, भूतापीय ऊर्जा परियोजना, ये शुरू की गई है पुगा वैली, पुगा घाटी, और ये कहां पे है? ये है लद्दाख में। अगर आपसे पूछ ले किसने शुरू की है तो ओएनजीसी, वो जो है इसे स्टार्ट किया, oil and natural gas corporation, जो भारत सरकार का पीएसयू है, महारत्न कंपनियों में से एक है, ठीक है। लद्दाख में, जम्मू कश्मीर में नहीं है। Next, who was honoured with the lifetime achievement award at Venice? Venice में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया?
बताएं भाई, परेश रावल, जॉनी लीवर, कबीर बेदी या फिर गुलजार साहब। ये भी कल की क्लास का ही क्वेश्चन है। वेनिस कहां पे है? इटली में है, इटली के अंदर आता है वेनिस। और लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड इन्होंने दिया है कबीर बेदी जी को। जाने माने बॉलीवुड एक्टर हैं और इन्होंने काफी सारी इटली की टीवी सीरीज और मूवीज में काम किया है, तो इसीलिए इनको इटली के वेनिस में क्या दिया गया है? लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया गया है Kabir Bedi. Next, who defeated Australia in an ODI cricket match to record their first ever victory in ODI against Australia? Australia के खिलाफ एक दिवसीय क्रिकेट में अपनी पहली जीत दर्ज करने के लिए किसने ऑस्ट्रेलिया को हराया? कौन से देश ने हराया ऑस्ट्रेलिया को पहली बार वनडे मैच में, एक दिवसीय मैच में? अफगानिस्तान, जिम्बाब्वे, नेपाल या फिर हांगकांग। इजी क्वेश्चन है बट एग्जाम में आने लायक सवाल है। पहली बार जिम्बाब्वे ने ऑस्ट्रेलिया को वनडे में हराया है और खास बात है ऑस्ट्रेलिया को ऑस्ट्रेलिया में ही हराया है। जो मैच हो रहा था वो कहां पे हो रहा था? ऑस्ट्रेलिया में। सीरीज नहीं हराई है, मैच हराया है। और जिम्बाब्वे के क्रिकेटिंग हिस्ट्री का पहला वनडे मैच है जो उन्होंने जीता है ऑस्ट्रेलिया से। Next, which state government launched Chhata scheme to improve ground water table? भूजल तालिका में सुधार के लिए किस राज्य सरकार ने छाता योजना शुरू की? आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, उड़ीसा या फिर पश्चिम बंगाल। सही आंसर क्या है? ये स्कीम लॉन्च की गई है उड़ीसा द्वारा। छाता स्कीम, इसका फुल फॉर्म है community harvesting and harnessing artificial rain water through aquifers, right. तो ये जो है उड़ीसा ने लॉन्च किया है टेरेस एंड एक्वीफर्स करके, और इस स्कीम का नाम है छाता स्कीम, भूजल तालिका को बढ़ाने के लिए, ग्राउंड वाटर लेवल को इंक्रीज करने के लिए। तो फ्रेंड्स, ये था पिछले हफ्ते का जो हमारा current affairs है उसका पूरा क्रक्स, उसकी समरी और उसके कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। जो लोग नए हैं उनको मेरा सजेशन है, डेली हम लाइव होते हैं इसी चैनल पे साढ़े सात बजे शाम को रोज। daily current affairs भी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के फॉर्मेट में होता है। पहले हम उस दिन की इंपॉर्टेंट न्यूज को डिस्कस करते हैं और फिर लास्ट में कुछ क्वेश्चंस को देखते हैं, अठारह से बीस क्वेश्चन रोज के। और हर मंडे को जो है उस वीक का जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे सभी दिनों के, उसको हम डिस्कस करते हैं। तो डेली क्लास को भी अटेंड करें और इस क्लास को, यानी कि जो हर मंडे को हो रही है उसमें भी यहाँ सारी क्लासेस लाइव हैं और जो भी आपकी तरफ से सजेशंस हैं उसको जरूर सभी लोग देते जाएं, राइट। तो कल मिलेंगे सेम टाइम साढ़े सात बजे, नया दिन नए current affairs के साथ। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, ज्यादा से ज्यादा दोस्तों के साथ व्हाट्सएप टेलीग्राम पे इसको शेयर करें और चैनल से जुड़ने में उनकी भी और हमारी भी मदद करें। तो आज के लिए धन्यवाद, thank you आप सभी का। मिलते हैं कल सेम टाइम। RRB मेंस के लिए मोनिका ने पूछा है, कल की क्लास में बताता हूं मोनिका, साढ़े सात बजे, ठीक है। Thank you.
Please like, share, subscribe, Digital Tyari.